Welcome to educational platform of EINCIS ACADEMY. I hope सभी छात्र अच्छे होंगे। आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे संबंधित जो है कई सारे छात्र जो है परेशान भी हैं इसको लेकर। अब अगर देखें जो सबसे इम्पोर्टेंट डिमांड है वो अंतिम उत्तर कुंजी दो, ठीक है। आयोग कब जागेगा, एमपी से कुछ सीखो। ये बात हो रही है यूपीपीएससी आयोग की, जो कि एक महान आयोग बन चुका है, ठीक है। कई छात्र जो है पत्र लिख लिख कर थक गए हैं कि परिणाम से पहले अंतिम कुंजी दे दो जनाब, लेकिन ये बिल्कुल भी सुनने का नाम नहीं ले रहे हैं। कई छात्र इलाहाबाद के कई छात्र एसोसिएशन ने जो है जो है पत्र लिखा, छात्र कम्युनिटी ने पत्र लिखा हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी को कि जो है आयोग जो है मनमानी करता है और अपने जो है उत्तर कुंजी नहीं निकालता अंतिम रिजल्ट आने से पहले। ये कई सारे मुद्दे हैं, लगातार लोग पत्र लिख रहे हैं, कई लोग जो है अवेयर भी हो रहे हैं, लगातार जो है मेल कर रहे हैं, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक यही है कि आप लोग जो है आयोग का जो मेल है आप उस पर डेफिनेटली जो है जम के मेल करें, ठीक है, और खूब मैसेज करें या पत्र के माध्यम से जैसे भी हो सके आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है पत्र या मेल आयोग को लिखें, ताकि जो है आपका रिजल्ट से पहले आंसर की आ सके, ठीक है। अगर आवाज़ नहीं उठाई जाएगी तो डेफिनेटली क्या होगा, जो है ये चीज़ें ऐसे होती रहेंगी, ठीक है। मैं ऐसी बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि और भी आयोग हैं जो ये कार्य कर रहे हैं, ठीक है। अभी हाल फिलहाल में मध्य प्रदेश पीसीएस का एग्जाम हुआ था, उसका जो है आपका अंतिम उत्तर कुंजी आ गई, मैंने वीडियो भी डाला था कट ऑफ का, ठीक है। I hope आप सबने देखा होगा। आप एक बार मध्य प्रदेश की टाइमलाइन देख लीजिए। मध्य प्रदेश का एग्जाम हुआ आपका उन्नीस जून को, फिर इन्होंने जो है बाईस जून को आंसर की दी, सात दिन के लिए समय दिया ऑब्जेक्शन का, और फाइनल उत्तर इन्होंने दे दिया आठ सात दो हज़ार बाईस को, यानी आठ जुलाई को जो है उन्नीस जून को पेपर हुआ, आठ जुलाई तक अंतिम उत्तर कुंजी आ गई, ठीक है। अब देखिए अगर हमारा भी आयोग चाहे तो ये कार्य कर सकता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हमें इस आवाज़ को क्या करना पड़ेगा, उठाना पड़ेगा, ठीक है। और ये बात आप ध्यान लीजिए। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है, और जो है चैनल को जो है लाइक करें और सब्सक्राइब करें, ठीक है। और साथ ही Telegram Channel को ज्वाइन करके रखें, ठीक है। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ मिलेगी, ठीक है। अगर वीडियो कम भी आ रहे हैं बट लेकिन वहाँ पर आपको डेली बेसिस पर कंटेंट आपको मिलते रहते हैं, इसलिए टेलीग्राम लिंक जो है ज्वाइन करके रखें और वीडियो को शेयर करें ताकि जो है बात जो है सरकार तक जो है पहुँच सके, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। मैक्सिमम लोग इस पर आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, जितने भी महान यूट्यूब यूट्यूब चैनल्स हैं वो इस पर कोई बात नहीं करना चाह रहे हैं, ठीक है। लेकिन अंतिम उत्तर, अंतिम उत्तर कुंजी के लिए मांग हमें तेज करनी पड़ेगी, क्योंकि इससे क्या होता है कई छात्रों का जो है पूरा साल बर्बाद होता है। साल मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपको पता नहीं चलता कि आपकी एग्जैक्टली कितने नंबर थे और आपका जो है रिजल्ट क्यों नहीं हुआ, ठीक है। इस चक्कर में आप परेशान रहते हैं और आगे की जो तैयारी है वो बाधित होती है। आप उस हिसाब से जो है प्लानिंग नहीं कर पाते हैं कि मुझे किस तरीके से प्रीलिम्स पर काम करना है, कहाँ पे ऑप्शन में मुझे जो है गड़बड़ी हो गई, ठीक है, कहाँ पे मैंने ये, ये लेना था, मैंने दूसरा ऑप्शन ले लिया, ठीक है। तो अंतिम उत्तर कुंजी का बहुत बड़ा रोल होता है अगले साल की तैयारी करने के लिए। अगर जिन छात्रों का इस बार हो गया अच्छी बात, जिनका नहीं होगा तो 2023 की तैयारी कैसे करनी है वो बहुत कुछ डिपेंड करने वाला है आपके उत्तर कुंजी पर। और उत्तर कुंजी जब तक अंतिम नहीं आएगी आप डिसाइड नहीं कर पाते हो और हर साल की तरह 2 3 4 नंबर से कई हज़ारों छात्र जो है रह जाते हैं। तो ये मुद्दा कहीं ना कहीं हमें तेज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो है बात जो है पहुंच सके सरकार तक, ठीक है। और जितने भी आपके यूट्यूब चैनल से उनसे भी जाके कमेंट में कमेंट करें प्लीज़ जो है Final Answer KEY के लिए जो है मुद्दा उठाएं। ये जितने भी बड़े चैनल हैं जो यूपीपीसीएस के लिए कार्य कर रहे हैं, सबसे जो है रिक्वेस्ट करें कि प्लीज़ जो है फाइनल उत्तर कुंजी जो है दीजिए रिजल्ट आने से पहले, ठीक है। अब देख लीजिए एम पी पी सी एस का। अब एम पी पी सी एस में देखिए वैसे इन्होंने भी बहुत अच्छा कार्य तो नहीं किया, क्योंकि इनके यहाँ जो ऑब्जेक्शन गया था, मैंने आपको वीडियो भी बनाया था, मैंने 12 क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन कहा था, फिर भी 10 में बदलाव हुआ है। तो काफ़ी एग्जैक्ट डाटा गया है, मैंने प्रूफ भी दिया था एम पी पी सी एस के लिए, ठीक है। तो इस बार कई छात्र जो पी सी एस के लिए परेशान हैं, जो चीज़ें आपको बताई जा रही हैं डेफिनेटली आपको रिजल्ट में वो चीज़ देखने को मिलेगी। कई छात्र आपको डिमोटिवेट करेंगे जो लगातार मेंस लिख रहे हैं, पर उनसे घबराना नहीं है, आपको जो है कहीं ना कहीं बात उठानी है। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे तो लगभग जो है ऑब्जेक्शन जो गया था वो 15 क्वेश्चन में गया था, बदलाव 10 में देखने को मिला। बट इसने एक महान कार्य कर दिया, जैसे जैसे इन्होंने 4 ऑप्शन में 2-2 ऑप्शन दे दिए, ठीक है, और एक ऑफ एक क्वेश्चन में 3 ऑप्शन दे दिया, 4 क्वेश्चन में 2-2 ऑप्शन दे दिया, 3 डिलीट मार दिया तो वो चेंज कर दिया, ठीक है। तो अपना भी आयोग थोड़ा सा अगर ऐसा जाग जाए तो अच्छी बात है। अब अपने यहाँ जो सबसे बड़ा मुद्दा है सीफैट का, सीफैट में ज़्यादा ऑब्जेक्शन गए नहीं थे, 6 से 7 प्रश्नों में गए थे। अब उसमें मैंने आपको बताया कि 2 डिलीट, ठीक है, और 3 चेंज, ठीक है। अब कौन से हैं वो एग्जैक्टली पता नहीं चल पा रहा है, बट लेकिन यही है कि मैं उसका वीडियो आपको देने को प्रयास करूंगा, ठीक है। तो प्लीज़ उसकी टेंशन ना लें, मैं जल्दी आपको जैसे ऑथेंटिक कुछ मिलता है मैं उस पर बात करूँगा, ठीक है। अब जीएस के अंदर जो लेटेस्ट वायरल पिक्स थी उसमें जो है 11 डिलीट थे, 4 चेंज थे, ठीक है। अब एग्जैक्टली वो सेम क्वेश्चन तो नहीं हो सकते, कई सारे क्वेश्चन हैं, छात्रों ने कई सारे कमेंट किए आप लोगों ने कि ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये थी वायरल पिक थी, बट जनरली जो डाटा है मैंने भी आपको बताया था कि आपका 8 डिलीट और 3 चेंज होगा, ठीक है। अब देखिए टोटल अपने यहाँ तो प्रश्नों की जो संख्या है बहुत ज़्यादा डाउट कैटेगरी में है। एमपी में कम थी, एमपी में 14 से 15 ऑब्जेक्शन गए थे, फिर भी उसने 10 ले लिए। इस तरीके से देखें तो कहीं ना कहीं अपने यहाँ जो है लगभग 20 से 21 क्वेश्चन है जहाँ पे आपका डाउट क्रिएट हो रहा है, ठीक है। अगर आयोग भी सही तरीके से कार्य करेगा तो डेफिनेटली जो है 15 में चेंज हो जाएगा, यानी 15 मिला के कुल टोटल कहीं ना कहीं डिलीट या चेंज कुछ भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। क्योंकि बड़ा बदलाव होगा, क्योंकि एमपी के अंदर सीधे सीधे 5 नंबर का डिफरेंस आ गया, तो अपने यहाँ भी जो है नंबर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यही है कि जल्द से जल्द जो है इसकी आवाज़ उठाई जाए और इसको आवाज़ को बुलंद किया जाए, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, ठीक है। और ये मुद्दा इंपॉर्टेंट है, मैं लगातार इस पर बात करता रहूँगा, ठीक है। सबको जो है कार्य करना है और आपको सबको जो है मेल भी करना है, ठीक है। अगर जो है आप ट्विटर चलाते हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं आप जो है हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी को जो टैग करें और इस इंपॉर्टेंट मुद्दे को जो है उठाएं, कि फाइनल Final Answer KEY क्यों नहीं आती है रिजल्ट आने से पहले, ठीक है। ये, ये इंपॉर्टेंट मुद्दा है और इसको उठाना ही हमें पड़ेगा, ठीक है। और जितने भी आपके फेवरेट चैनल हैं उनसे भी ये बात बोलिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।